नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों बहुत ही शानदार एक सीरीज, 50 दिनों में Railway के कोर्स को कैसे कंप्लीट करना है, एक एक चीज को आगे बढ़ाते जा रहे हैं, एक एक दिन आपके लिए बहुत बढ़िया टॉपिक्स हम लोग लेते आ रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स का डिमांड था कि सर ये वाले क्वेश्चन भी कभी-कभी यदा कदा एग्जाम में आते हैं। जब ये या वाली कंडीशन को, SYLLOGISM को एग्जाम में जब हम देखते हैं तो ऐसा पाते हैं कि कहीं ना कहीं हमें और बेहतर करने की जरूरत है। दोस्तों अभी तक SYLLOGISM की शायद 2 या 3 क्लासेस मैं ले चुका हूं, कई सारे ढेर सारे प्रश्न मैं करवा चुका हूं। जहां भी ये या वाली कंडीशन आई थी मैंने आपको कहा था कि इसे छोड़ दीजिए क्योंकि एक्चुअली RRB में नहीं आता है, बट पिछले कुछ पेपर्स में ऐसा देखा गया कि एक या दो बार ये वाले क्वेश्चंस आए। तो दोस्तों आज की क्लास बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें या वाली कंडीशन को कैसे करना है उसे पे उस पे बात करते हैं। दोस्तों बहुत आराम से आज हम कोई तरह का क्वेश्चन नहीं लेके आए, मैं आपके सामने ही प्रश्न बनाऊंगा और मैं उसको या को कैसे सॉल्व करना है, कैसे हल करना है उसका तरीका बताऊंगा। दोस्तों एक सिंपल सा क्वेश्चन मैं करता हूं आपके लिए। अगर मैं कहता हूं कि कुछ ए है, बी है और कुछ बी सी है, जरा देखिएगा आपके सामने एक बहुत ही सिंपल सा प्रश्न कथन आपको दे रखा है। दोस्तों कुछ ए बी है उसका एक स्टैंडर्ड फिगर बना दिया हमने, कुछ बी सी है उसका भी एक स्टैंडर्ड फिगर बना दिया। अब स्टैंडर्ड फिगर बनाने के बाद आपसे प्रश्न क्या पूछा जा सकता है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों पहली चीज, अगर मान लो आपसे कुछ पूछे कि कुछ ए सी हैं, अब जरा सोचिए कि आप अगर ए और सी को देखते हैं, ये ए और सी दोनों दूर नजर आ रहे हैं, आपको ये दूर नजर आ रहे हैं, क्या ये कुछ ए सी हैं? अभी आप इसे गलत मत कहिएगा, इसे सही मत कहिएगा, सिर्फ इतना सा ध्यान रखिएगा कि इन दोनों के बारे में सूचना हमें नहीं दे रखी, यानी कि किसी प्रकार के संबंध का कथन इसमें नहीं दे रखा है। मीनिंग समझिए आप कि ए का सी से क्या संबंध है, इसके बारे में कोई सूचना कथन में नहीं दे रखी है। इसी की जगह पे अगर दूसरे नंबर पे बोलता कि भैया कोई ए सी नहीं है, मेरी बात को समझिएगा, कोई ए सी नहीं है, अगर ऐसा मैं कहूं, अब आपको नजर आ रहा है, आप कहेंगे कि भैया ए और सी तो दोनों ही दूर बैठे हैं, तो ये बात सत्य होनी चाहिए। अब यहां पे मैं लेके आता हूं दोस्तों रामलाल की कहानी। दोस्तों एक मित्र है मेरा रामलाल, जिसका मित्र है श्यामलाल।
यही रामलाल का एक और मित्र है दोस्तों मोहनलाल। तो अब आप जरा सोच के मुझे जवाब दीजिएगा, रामलाल का मित्र है श्यामलाल, रामलाल का मित्र है मोहनलाल, बताइए क्या श्यामलाल मोहनलाल का मित्र है? जरा सोच के जवाब दीजिए, क्या ये श्यामलाल जो है मोहनलाल का मित्र है? अब अगर मैं आपसे पूछूं क्या ये मोहनलाल श्यामलाल का मित्र नहीं है, तो दोनों ऐसी बातें कह रखी हैं दोनों कि हम कह नहीं सकते इन दोनों के बारे में, कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। ये बात कंफर्म है कि भी या तो ये एक दूसरे को जानते होंगे, दोस्त होंगे, या ये एक दूसरे को नहीं जानते होंगे, ये बात पक्की है, कंफर्म है। इसको थोड़ा और आसान तरीके से समझाने का प्रयास करता हूं। दोस्तों, आप घर से सुबह सुबह निकले और आपने देखा कि राम और लक्ष्मण जो हैं एक बेंच पर बैठे हैं और आप सवेरे भ्रमण करने के लिए मॉर्निंग वॉक के लिए निकले हैं। मैंने आपसे एक सिंपल सा प्रश्न पूछा, एक आसान सा प्रश्न पूछा, क्या ये रामलाल, राम और लक्ष्मण भाई हैं? तो आप क्या कहेंगे, हां कहेंगे या ना कहेंगे? दोस्तों आप हां नहीं कह सकते क्योंकि इसके बारे में आपको सूचना नहीं है। आप नहीं भी नहीं कह सकते क्योंकि इसके बारे में आपको सूचना नहीं है। तो आप क्या कहेंगे, मुझे नहीं पता। अगर मैंने पूछा क्या ये राम और लक्ष्मण भाई हैं, तो आप कुछ भी नहीं कहेंगे। अब मान लीजिए हम दूर अति दूर चले गए और कुछ देर बाद वापस आए, कुछ देर बाद वापस आए और मैंने आपसे सवाल पूछा क्या ये राम और लक्ष्मण भाई नहीं हैं? अब सोचिए जरा क्या जवाब देंगे। मैंने पूछा है कि क्या ये राम और लक्ष्मण भाई नहीं हैं, हां कहेंगे क्या आप? आप अगर हां कह रहे हैं तो आपको मालूम है क्या, आपको पता है क्या, आपको कंफर्म पता है कि ये दोनों भाई नहीं है? नहीं पता दोस्तों, न तो इनके भाई होने का पता, नहीं इनके नहीं भाई होने का पता, हमें कुछ भी पता नहीं है तो इसे छोड़ देते हैं। तीसरे दिन क्या हुआ, हम फिर से भ्रमण पे निकले, फिर से हमने देखा कि रामलाल यहीं बैठा था, लक्ष्मण यहीं बैठा था, और मैंने एक सवाल पूछा क्या ये राम और लक्ष्मण भाई हैं? आप उत्तर देने वाले थे। मैंने अगला सवाल पूछा क्या ये राम और लक्ष्मण भाई नहीं हैं? मैंने दोनों ही प्रश्न एक साथ पूछ लिए, क्या ये भाई हैं, क्या ये भाई नहीं है। इस बार आप ये नहीं कह सकते हैं कि मुझे नहीं पता। वापस से देखिए, मैं यहां लिख के समझाता हूं। मैंने बहुत सिंपल सा सवाल पूछा, क्या राम और श्याम जो हैं, राम और लक्ष्मण भाई हैं? और मैंने एक और सवाल पूछ लिया, क्या राम और लक्ष्मण जो हैं।
भाई नहीं हैं। अब जरा सोचिए, ये दोनों सवाल मैंने पूछ लिया आपसे। अब आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते नहीं पता क्यों। ये राम और लक्ष्मण किसी भी दुनिया से हों, ये राम और लक्ष्मण किसी भी शहर से हों, एक रामगढ़ से हो और एक लंदन से हो, एक इस ग्रह से हो, एक किसी और ग्रह से हो, एक बात तो निश्चित ही होगी कि रामलाल और लक्ष्मण या तो भाई होंगे या नहीं होंगे। दोनों में से एक बात तो कंफर्म होगी ना, होना ही पड़ेगा। मान लेते हैं राम और लक्ष्मण भाई नहीं हैं, बाप और बेटे हैं, यानी वो भाई नहीं है। मान लेते हैं राम और लक्ष्मण पड़ोसी हैं, यानी वो भाई नहीं है। मान लेते हैं राम और लक्ष्मण भाई हैं तो भाई हैं। आप कोई भी तरह का रिश्ता देख लीजिए, या तो राम लक्ष्मण भाई होंगे या फिर भाई नहीं होंगे, इनमें से एक बात कंफर्म होगी। अब मैं लिए चलता हूं दोस्तों हमारे प्रश्न पे। आपको जो मैंने प्रश्न दिखाया था वो ये था कि भैया कुछ ए सी हैं और कोई ए सी नहीं है। जरा सोचिएगा, एक बहुत सिंपल सा विचार करिएगा। मुझे ए से बी का रिश्ता बताया गया, बी से सी का रिश्ता बताया गया, और मैंने कहा बी ने एक दिन पार्टी दी और ए और सी में भी रिश्ता हो गया, या फिर बी ने पार्टी दी और ए और सी उस दिन भी नहीं मिले। यानी एक बात कंफर्म है दोस्तों, या तो ए और सी मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, दोनों में से एक बात तो कंफर्म ही होगी ना। या तो पहली बात होगी या दूसरी बात होगी, दोनों में से एक बात का होना आवश्यक है। इसे कहते हैं या वाली कंडीशन। तो दोस्तों या वाली कंडीशन के लिए जो मैं अभी आपको लिख के दे रहा हूं उसको ध्यान से समझिएगा। मुझे या वाली कंडीशन केवल इन चार बातों में ही सही हो सकती है। पहली बात दोस्तों, दो निष्कर्ष होंगे, एक निष्कर्ष से कभी काम नहीं बैठेगा, कम से कम दो निष्कर्ष होंगे ही होंगे। क्या ये बात समझ आ रही है आपको? निष्कर्ष का दो होना जरूरी है। आप ऐसा नहीं कह सकते कि चौथे में या लग रहा है, अरे भाई चौथे में या नहीं लगता है, पहले और चौथे में या लग रहा है, चौथे और तीसरे में या लग रहा है। ऐसा कुछ अगर होगा तो ही यह संभव है। यानी या के लिए दो निष्कर्ष होने जरूरी हैं। निष्कर्ष के अंदर जो घटक हैं, घटक का मतलब क्या हुआ भाई? एलिमेंट्स। वो घटक जो सारे के सारे समान होने चाहिए, सेम होने चाहिए, ये बहुत जरूरी है भाई। आपने देखा ए और सी पहले वाले में लिखा था, ए और सी दूसरे वाले में लिखा था, यानी घटक सेम होने चाहिए। ये बहुत आवश्यक है, अति आवश्यक है, ध्यान रखिएगा। ए और सी घटक सेम होने चाहिए। तीसरी बात करता हूं दोस्तों, तीसरी बात, आपके जो दो निष्कर्ष हैं उनमें एक कुछ का होना चाहिए और एक कोई नहीं वाला होना चाहिए।
ये तीनों चीजें ध्यान रखिएगा कि निष्कर्ष दो होने चाहिए, दोनों के अंदर जो एलिमेंट यूज लिए गए हैं, दो घटक यूज लिए हैं, वो समान होने चाहिए, सेम होने चाहिए, भले ही आगे पीछे लिखे हों। और तीसरी चीज दोस्तों, एक स्टेटमेंट आपका कुछ का होना चाहिए, एक स्टेटमेंट आपका कोई डैश नहीं का होना चाहिए। और चौथी बात दोस्तों, जो भी घटक आपको दे रखे हों उनके अंदर ना तो दोस्ती होनी चाहिए और ना ही दुश्मनी होनी चाहिए। दोस्तों ये चार पॉइंट अपनी कॉपी में जरूर नोट करें, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, अत्यधिक महत्वपूर्ण है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत जरूरी बातें लिखी है मैंने। मैंने जो यहां ये कहा है ये आपको ध्यान में रखना आवश्यक है। दोस्तों निष्कर्ष दो होने चाहिए, उसके अलावा घटक भी समान होने चाहिए, एक कुछ का और एक कोई नहीं वाला निष्कर्ष होना चाहिए। और जो भी घटक होंगे उन दोनों घटकों में, ये जो घटक हमने लिखे हैं उनमें ना तो दोस्ती होनी चाहिए ना दुश्मनी। दुश्मनी और दोस्ती का क्या मतलब है? मतलब यह है कि इनके बारे में कोई संबंध नहीं बताना होना चाहिए। ये सारी बातें आपको समझनी है। तो दोस्तों ये चार पॉइंट अगर आपने नोट कर लिए हो तो मैं इसी प्रश्न पे ले आता हूं। दोस्तों पहला कंडीशन था हमारा कि भैया दो निष्कर्ष होने चाहिए, दो निष्कर्ष है मेरे भाई। दूसरी बात थी दोस्तों, दोनों में घटक सेम होने चाहिए, ये भी नजर आ रहा है मेरे भाई। तीसरा कहा गया था कि भैया एक कुछ का होना चाहिए और एक कोई नहीं का होना चाहिए, वो भी नजर आ रहा है, तो तीसरी बात भी सही हो गई। और चौथा क्या कहा था दोस्तों, ए और सी के बीच में कोई संबंध नहीं होना चाहिए, ना दोस्ती होनी चाहिए ना दुश्मनी होनी चाहिए, दोनों ही नहीं है। तो दोस्तों ये चारों कंडीशन फुलफिल हो रही है। तो इसका उत्तर क्या आएगा दोस्तों? उत्तर आएगा या पहला या दूसरा सही है या अनुसरण करता है, ऐसा लिख सकते हैं अपन, ठीक है ना, सही है, अनुसरण करता है, जो भी पहला और दूसरे के बीच में या लग रहा है। तो ये जो या वाली कंडीशन है दोस्तों ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। एक बहुत अच्छा क्वेश्चन हम करेंगे तो शायद आपको अच्छे से क्लियर करवा पाऊं मैं। एक क्वेश्चन बनाता हूं मैं, कोई भी एक मनगढ़ंत हाइपोथेटिकल क्वेश्चन बनाते हैं दोस्तों। मैं आपको कहता हूं कि कुछ ए जो है ना वो जी है दोस्तों, और जी कोई जी बी नहीं है ऐसा दे रखा है आपको, और बी सारे के सारे एल हैं ये आपको दे रखा है, और एल का पड़ोसी यानी को कुछ एल जो है वो एम है ये भी आपको दे रखा है, और एक और कुछ बना देते हैं जैसे सभी आर जी हैं।
तो अभी मैं कंडीशन आपको समझा देता हूं क्या क्या लिखा है हमने। दोस्तों आपको लिखा है कि कुछ ए जी हैं, सभी आर जी हैं, कोई जी बी नहीं है, सभी बी एल हैं और कुछ एल एम है। ये आपको दे रखा है दोस्तों। अब मैं यहां पे जो प्रश्न करवाने जा रहा हूं, मैं जो भी प्रश्न करवाने जा रहा हूं, मैं उसको इस तरह से भाग दे देता हूं। मैं कुल मिला के काम करता हूं, दस प्रश्न करवा देता हूं दोस्तों, दस प्रश्न करवा देता हूं। और दस प्रश्न के अंदर आप देखिएगा, हर एक का पहला वाला है कुछ का स्टेटमेंट यानी कुछ का कथन दे रखा है, और हर एक का दूसरा आप मान लीजिए कोई नहीं का दे रखा है, यानी ये दोनों तो मैं कंडीशन पहले ही मान ले रहा हूं। यहां जो मैं लिखूंगा ना उसमें मान के चलिएगा दो दो निष्कर्ष हैं, और दोनों निष्कर्ष में पहला वाला है कुछ ए बी है और दूसरा है कुछ कोई ए बी नहीं है। अब मैं यहां पे क्या करता हूं, मैं पांच लिख रहा हूं ना, पांच ऊपर पांच नीचे, A B C D E F G H I और जे, ये हो गए दस मेरे। अब मैं शुरू करता हूं दोस्तों, एक मैंने लिया आर और ए के बीच में, दूसरा मैंने लिया जी और आर के बीच में, तीसरा मैंने लिया दोस्तों बी और एम के बीच में, चौथा मैंने लिया एल और ए के बीच में, पांचवा लिया दोस्तों मैंने एल और जी के बीच में, फिर मैंने लिया दोस्तों जी और एम के बीच में, फिर मैंने लिया दोस्तों बी और जी के बीच में, फिर लिया दोस्तों मैंने ए और बी के बीच में, फिर मैंने लिया दोस्तों एल और ए ले चुका हूं, एक ले लेते हैं एल और बी को, और एक आखिरी लेना है दोस्तों एम और आर का ले लेता हूं। ये मैंने क्या किया है ये समझा दूं मैं आपको। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पे मैं डी नंबर की बात करता हूं, तो यहां जो एल और ए लिखा है, मेरा पूरा बात को समझिएगा, एल और ए लिखा है उसका मतलब है इसमें पहला वाक्य है कुछ एल ए है और दूसरा वाक्य है कोई एल ए नहीं है। मैं आपको यहां पे या वाली कंडीशन को समझा रहा हूं, तो मैंने ये शॉर्टकट में लिखा है, मैं एक बार पुनः समझा देता हूं, हो सकता है आप में से कुछ लोगों को समझ नहीं आया हो। जैसे यहां पे बी और जी लिखा है, इस बी और जी का मतलब है कि कुछ बी जी है, कोई बी जी नहीं है। अब इनमें उल्टा भी चलेगा, अगर मान लो यहां पे ऐसा लिखा हो कुछ बी जी है और कोई जी बी नहीं है, उल्टा सीधा एक समान, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं यहां पे कोशिश कर रहा हूं सिर्फ यह समझाने के लिए कि या की कंडीशन लगेगी या नहीं लगेगी। अब और आराम से विस्तार से, मुझे जल्दबाजी नहीं है, मेरी कोई ट्रेन नहीं भाग रही, मुझे बस वो चारों कंडीशन याद रखनी है। दोस्तों पहली कंडीशन थी कि दो निष्कर्ष होने चाहिए, वो तो सभी में फुलफिल हो रही है क्योंकि दो निष्कर्ष तो सभी जगह है। पहला निष्कर्ष है कुछ ए बी है और दूसरा है कोई नहीं है।
दोस्तों दूसरा एलिमेंट भी हमारा क्लियर हो रहा है कि दोनों के एलिमेंट यानी कि दोनों के घटक सेम होने चाहिए, वो आपको भी नजर आ रहा है। सभी में, सभी के अंदर घटक मेरे समान है। और दोस्तों तीसरी चीज भी बहुत क्लियरली जा रही है। तीसरी चीज का मतलब है कि एक कुछ का होना चाहिए, एक कोई नहीं का होना चाहिए। यानी मेरे शुरू के तीनों जो कंडीशन थी जिसके जिससे मुझे पता चलेगा कि या लगेगा या नहीं, वो तीनों में फुलफिल हो रही है। कैसे? मैंने कहा ए और बी का मतलब क्या है, यहां पे लिखा है ऐसा समझिए आप, कुछ ए बी है और कोई ए बी नहीं है, ऐसा समझिए आप। तो यहां पे अगर ऐसा दे रखा है यानी कि मेरे दो निष्कर्ष आ गए, यानी कि मेरे एलिमेंट यानी कि घटक दोनों में समान हो गए और एक कुछ का और एक कोई नहीं का हो गया, यानी शुरू के तीन तो मेरे अच्छे से फुलफिल कर रहे हैं। अब आता है चौथा, मुझे केवल मात्र यही देखना है इन दस प्रश्नों में कि अगर संबंध पहले से है, क्या मतलब है, दोस्ती का संबंध या दुश्मनी का संबंध, कोई भी प्रकार का अगर संबंध है तो या नहीं लगेगा। दोस्ती वाला संबंध है तो कुछ वाला सही हो जाएगा, दुश्मनी वाला संबंध है तो कोई नहीं वाला सही हो जाएगा। वापस सुनिए, अगर मान लेते हैं जी और एम में दोस्ती है, किसी भी प्रकार से जी और एम में अगर दोस्ती है तो कुछ वाला सही हो जाएगा, कोई नहीं वाला गलत हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार से अगर मैं ऐसा कहूं कि मान लेते हैं एल ए वाले में दुश्मनी वाली बात सही है, अगर दुश्मनी वाली बात सही है अगर, तो भैया कोई नहीं वाला सही हो जाएगा और कुछ वाला गलत हो जाएगा। तो अब हम देखें एक एक करके प्रश्नों को लेते हैं, समझिएगा। मेरा ए में दे रखा है आर और ए, इसका मीनिंग क्या है, कुछ आर ए हैं और कोई ए आर नहीं है, उल्टा लेके चलो। अब ए और आर के अंदर ये तीनों तो फुलफिल हो ही रही है। अब मुझे सिर्फ ये देखना है दोस्तों ए और आर, आप देख सकते हैं कितना ही नजदीक क्यों ना हो, ए और आर कितना ही नजदीक क्यों ना हो, न तो इनकी दोस्ती दे रखी है ना ही इनकी दुश्मनी दे रखी है। जब दोनों ही नहीं दे रखे हैं तो मेरा मानना है यहां तो या वाली कंडीशन लग जाएगी। अगर मान लीजिए आपके परीक्षा में ऐसा लिखा है कि कुछ आर ए हैं, कोई आर ए नहीं है, अगर ऐसा लिखा है तो आप उसमें या लगाएंगे, अगर ऐसे कथन दे रखे हैं तो। क्यों लगाएंगे? क्योंकि ये तीनों तो वैसे ही हमारे पूर्णतः लग रहे हैं, चौथा हमने चेक कर लिया। एक बार और चेक करते हैं दोस्तों बी वाले को, यहां क्या दे रखा है, जी और आर का मीनिंग क्या है, अर्थ क्या है। यहां दे रखा है कुछ जी आर हैं और कोई जी आर नहीं है, यही तो है। तो एक बार चेक कर लेते हैं मेरे भाई जी और आर के बारे में। अब आप देख सकते हैं क्या जी और आर की दुश्मनी है? बिल्कुल भी नहीं है। क्या जी और आर की दोस्ती है?
हंड्रेड परसेंट है, सौ फीसदी है मेरे भाई जी और आर के अंदर। अरे पूरा के पूरा आर ही जी के अंदर है। अभी भी कहोगे दोस्ती नहीं है, अरे भैया ये तो प्रगाढ़ दोस्ती है। यानी कि इसकी बात करूं तो पहला वाला सही और दूसरा वाला गलत ये आ रहा है। इसमें तो आएगा या तो पहला या दूसरा। इधर आप देख सकते हैं कुछ आर जी है, बिल्कुल जब पूरे ही आर जी हैं तो कुछ आर भी जी ही होंगे मेरे दोस्त। पहला वाला सही है और कोई आर जी नहीं है, ये तो बिल्कुल गलत हो गया, सर्वदा गलत। आगे चलते हैं दोस्तों बी और एम की तरफ। ये पड़ा मेरा बी, ये पड़ा मेरा एम। जरा देखो कुछ बी एम है, कोई बी एम नहीं है। एक बार जरा चेक करो, क्या आपको किसी प्रकार की दोस्ती नजर आती है? मुझे तो नहीं आती। क्या आपको कोई दुश्मनी नजर आ रही है? अरे भैया इस कांटे से धोखा मत खाइएगा, ये कांटा तो इधर और इधर लगा है, इसका मतलब है बी और एम में कोई दुश्मनी दे नहीं रखी है, दे नहीं रखी है। इसका अर्थ है कि दोस्तों यहां तो या लगेगा ही लगेगा। क्यों? क्योंकि बाकी तीनों यहां से हो गई पूरी और चौथी वाली हमने चेक कर ली। आपको लग तो रहा है कि समझ आ रही है चीजें, फिर भी आपको लगे डाउट है दोस्तों, आराम से इस वीडियो को शुरुआत से देखिए। उसके बाद भी अगर डाउट लगती है दोस्तों कमेंट बॉक्स है, लेकिन मैं बता रहा हूं ये या वाली कंडीशन को इससे आसान तरीके से समझाना मुश्किल है। एक और तरीका, एक और क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, एल और ए का। ये पड़ा मेरा एल, इतना बड़ा विशाल, ये पड़ा मेरा ए। अब बताइए जरा, क्या एल और ए में कोई दोस्ती है? मुझे नहीं दिख रहा। क्या एल और ए में कोई दुश्मनी है? वो भी नजर नहीं आ रहा। जब ना दोस्ती नजर आ रही है ना दुश्मनी नजर आ रही है, तो भैया क्या लगेगा? या तो पहला सही है या दूसरा सही है, या वाली कंडीशन लग जाएगी। आगे चलते हैं दोस्तों, एल और जी को ध्यान से देखेगा। ये बड़ा वाला एल है दोस्तों, ये जी है। क्या जी और एल में दुश्मनी है? बिल्कुल भी मत कहिएगा। आप ये जरूर कह सकते हैं कि जी और बी में दुश्मनी है। आप ये भी कह सकते हैं कि पूरा के पूरा बी एल में है, लेकिन एल की जी से दुश्मनी नहीं कह सकते। ये तो ये बात हो गई कि आप अगर अहमदाबाद नहीं जा सकते किसी कारण से तो आप बड़ौदा भी नहीं जा सकते, ऐसा तो नहीं है। अरे भाई बड़ौदा चले जाएंगे, राजकोट चले जाएंगे, गांधीनगर चले जाएंगे, अहमदाबाद ही तो नहीं जाना यार, गुजरात में और दूसरे के तो जा ही सकते हैं, जा सकते हैं, यानी दुश्मनी नहीं है। कुल मिला के एल और जी में भी या वाली कंडीशन लग रही है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों जी और एम में। ये रहा मेरा जी, ये रहा मेरा एम। दोस्तों देखिएगा, कोई दोस्ती के बारे में नहीं दे रखा, दुश्मनी के बारे में भी नहीं दे रखा, और जब दोनों के बारे में नहीं दे रखा तो क्या करोगे मेरे भाई? या ही तो लगाओगे मेरे भाई। समझ आ रही है क्या चीज है आपको? एक एक चीज को विस्तार से समझाने का प्रयास कर रहा हूं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों बी और जी की तरफ।
दोस्तों जन्म जन्म की दुश्मनी है, ये काला काला जो टीका लगा है, ये जो कांटा लगा है, ये चीख चीख के कह रहा है कि भैया इनमें दुश्मनी है। और अगर दुश्मनी है, अगर दुश्मनी है तो दूसरा वाला राइट हो जाएगा और पहला वाला गलत हो जाएगा। मेरी बात को समझेगा। अगर मैं कहता हूं कुछ बी जी है, नहीं कह सकते, हो ही नहीं सकता, कोई बी जी नहीं है। बात तो यही सही है, कोई बी जी नहीं है, बिल्कुल सही है। ए और बी दोस्तों, ये पड़ा ए मेरा, ये पड़ा बी मेरा, बहुत दूर है, ना तो दोस्ती दे रखी है ना ही दुश्मनी दे रखी है। दोस्तों दोनों ही चीजें नहीं दे रखी है, या लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे चलते हैं दोस्तों, एल और बी। अरे भाई पूरा के पूरा बी ही एल के अंदर है, आप देख सकते हैं पूरा के पूरा बी जो है एल के अंदर ही है। तो फिर एल और बी के अंदर दोस्ती तो घनिष्ठ है, एकदम प्रगाढ़ है। तो भैया यहां पे पहला वाला हो जाएगा राइट, दूसरा रॉन्ग। Either-Or यानी कि या वाला तो नहीं लगेगा। आखिरी चलते हैं दोस्तों एम और आर की तरफ। आर चाहे जी के अंदर हो पूरा, लेकिन एम से वो दोस्ती कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। आखिरी जो बच जाता है यहां भी या वाली कंडीशन लग जाएगी। तो दोस्तों मेरा आज प्रयास रहा आप सभी को या वाली कंडीशन से अच्छे से वाकिफ करवाने के लिए, और मैंने कोशिश पूरी रूप से, पूर्ण रूप से करी कि आपको समझ में आ जाए। दोस्तों और अच्छे से इनके प्रश्नों को करिएगा। कई बार पिछले एग्जाम में NTPC में आए हैं, कभी-कभी एसएससी में भी आ जाते हैं। बस आप इसी तरीके से हमारे साथ बने रहिए। आपका ही प्यारा चैनल है दोस्तों Digital Tyari. 50 दिन में Railway का कोर्स हम पूरा करवाएंगे, डेफिनेटली करवाएंगे। धन्यवाद।
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.